आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है jyotish Urja में। आपको यहाँ पर इस चैनल पर मिलती हैं बहुत सारी जानकारियाँ ज्योतिष से संबंधित, उपायों से संबंधित और ग्रह गोचर की स्थितियों से संबंधित। Navratri आने वाले हैं तो आज हम नवरात्रों की बात करेंगे। Navratri पर दो तरह की पूजाएं की जाती हैं, सात्विक और तांत्रिक। यदि आपके मन में कोई भी इच्छा हो और वो पूरी ना हो पा रही हो तो Navratri के दिन सबसे शुभ माने जाते हैं। ऐसे में अगर कोई भी इच्छा के लिए आप उपाय करते हैं तो वो ज़रूर फलीभूत होते हैं। बस आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि जो भी आप उपाय करें उससे कल्याण होना चाहिए, किसी को उसका नुकसान या अहित नहीं करना चाहिए। आप लोग अगर इस बात का ध्यान रखते हैं तो आपके जीवन में सदा ही माँ अपनी कृपा बनाए रखती हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ जो Navratri पर आपके लिए विशेष तौर पर आपकी आर्थिक समस्याओं को दूर करने में आपकी मदद कर सकता है। जो भी व्यक्ति किसी भी तरह से आर्थिक रूप से परेशान है, जिनको लगता है कि हमेशा धन आने में दिक्कत बनी रहती है, उनके पास पर्याप्त धन नहीं आता है, तो आप इन दिनों में ये खास उपाय अपना सकते हैं जो आज मैं बताने वाली हूँ। इस उपाय को करने से आपके जीवन में धन से संबंधित सारी समस्याएं दूर हो सकती हैं। आपने क्या करना है, बहुत ही सरल उपाय है। Navratri में पूरे नौ दिन होते हैं और ये उपाय आपने रोज़ाना करना है। आपने रोज़ाना नौ के नौ दिन ताज़े पान के पत्ते लेकर आने हैं। ये पान के पत्ते आप पान की दुकान से भी लेकर आ सकते हैं। इन पत्तों को आप अपने फ्रिज में लाकर रख सकते हैं या रोज़ाना आप ताज़े पत्ते लेकर आएँ तो सबसे ज़्यादा बेहतर है। अगर दुकान आसपास नहीं है, काफ़ी दूर है, तो इन नौ के नौ पत्तों को आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो आपने क्या करना है, Navratri के पहले दिन आप एक पत्ता लें और उसके ऊपर आपने एक सुपारी रखनी है। सुपारी भी आप नौ लाकर रख सकते हैं घर में और इसके साथ साथ नौ सिक्के इस्तेमाल करने हैं। ये नौ सिक्के आप एक ही मात्रा में लें। जैसे पहले दिन आपने एक रुपये का अगर सिक्का लिया है तो अगले दिन भी एक रुपये का ही सिक्का लें। अगर पहले दिन आपने दो रुपये का सिक्का लिया है तो अगले दिन भी आप दो रुपये का ही सिक्का लें। तो इस प्रकार से आप ये उपाय कर सकते हैं। आपने ताज़े पान के पत्ते के ऊपर सुपारी रखनी है और इसके साथ साथ एक सिक्का रखना है। अब आप मंदिर में चले जाएं। Navratri में पहले दिन आप जब मंदिर जाएंगे तो एक दिया साथ लेकर जाएं। वो दिया आटे का बना हो, इसका ध्यान रखें और इसके साथ साथ देसी घी साथ लेकर जाएं। साथ में आप दो बाती लेकर जाएं और उस दिए को आप जला दें। माँ के सामने मंदिर में उस दिए को जलाएं। देसी घी के दिए को आप दो बाती से जलाएंगे, इसका भी ध्यान रखना है आपने कि दो बाती उसमें इस्तेमाल करें। दो बाती के बिना दिया ना जलाएं, इसका ज़रूर ध्यान रखें। और इसके साथ माँ को पान, सुपारी और जो सिक्का आपने उसके ऊपर रखा है वो चढ़ा दें और माँ से प्रार्थना करें। जो भी आपकी परेशानी है धन से संबंधित, आप प्रार्थना करें कि हे माँ, आप उस परेशानी को हर सकती हैं, आप उस परेशानी को मुझसे दूर कर सकती हैं। अब मेरा जीवन बहुत ही अच्छे ढंग से चल रहा है, मैं आर्थिक रूप से संपन्न हूँ, ये मैं कामना करके आज आपके पास यहाँ से जा रहा हूँ या जा रही हूँ, आप मुझे संपन्न करें। ये कामना आपने रोज़ाना नौ दिन करनी है, इसका ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि एक दिन करके या दो दिन करके इसके रिजल्ट्स आपको नहीं आएंगे। आपने नौ के नौ दिन करनी है। नौ दिन इतने इम्पॉर्टेंट क्यों हैं? क्योंकि इस टाइम पर माँ की ऊर्जा धरती के आसपास होती है और हमारी धरती पूरी तरह से सराबोर होती है शक्ति की ऊर्जा के साथ। जब एनर्जीज हमारी धरती के आसपास होती हैं उस समय पर उनसे की गई प्रार्थना फलदायी होती है। इसीलिए इन समय में जब Navratri होते हैं, दिवाली, होली, बहुत सारे उपाय किए जाते हैं और वो फलीभूत भी बहुत जल्दी होते हैं। तो इसलिए आपको ये उपाय करना है अपनी धन संपदा के लिए, अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, पर आपको साथ में मेहनत भी करनी है। ऐसा नहीं है कि उपाय किया और आप घर बैठ गए, बिल्कुल भी नहीं। आपको साथ-साथ मेहनत ज़रूर करनी है क्योंकि कहा जाता है कि भगवान उसी का साथ देते हैं जो अपना साथ खुद देता है। माँ आपकी बात को ज़रूर सुनेंगी, आपको आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में वो ज़रूर मदद करेंगी, पर आपको इस कोशिश को खुद भी करना है। इसका ज़रूर ध्यान रखिए और इस उपाय को कीजिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका ये उपाय करने मात्र से नौ दिन के अंदर ही आपको कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। सच्चे मन से किया गया कोई भी उपाय खाली नहीं जाता। माँ आपकी आवाज़ को ज़रूर सुनेंगी। जो बच्चे अपनी माँ को प्यार से, श्रद्धा से, भाव से पुकारते हैं, माँ उनकी आवाज़ ज़रूर सुनती हैं और उनको प्रभाव ज़रूर देती हैं।
तो इसलिए अगर आप भी अपनी आर्थिक स्थिति को संपन्न करना चाहते हैं, खुद को आप इतना संपन्न करना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी से गरीबी दूर हो जाए, दरिद्रता दूर हो जाए, तो ये उपाय आप अपना कर देखें, आपको ज़रूर इसके प्रभाव मिलेंगे और माँ आप पर अपनी कृपा ज़रूर बनाए रखेंगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका इसे देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।